हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे फिश कल्चर। क्या पढ़ेंगे बच्चों? आज हम पढ़ेंगे फिश कल्चर के बारे में। देखिए आज आपको पढ़ना है फिश कल्चर के बारे में। इसको pisciculture भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Pisciculture. क्या बोलते हैं बेटा? Pisciculture. देखिए pisciculture में हम लोग, देखिए ये हैं फिशेस। कैसे फिश का कल्चर होता है ना, कैसे उनको जो नेचुरल हैबिट है, जैसे मान लीजिए सी से या फिर रिवर से नेचुरल हैबिट से कैसे उनको कैच किया जाता है, या फिर आर्टिफिशियल हैबिट में कैसे इनका प्रोडक्शन होता है। तो फिश कल्चर में हम लोग इनका एम क्या है कल्चर का, मेथड क्या है कल्चर का, फिशिंग के मेथड क्या है, क्यों फिश कल्चर किया जा रहा है, इन सब सारी बातों को हम लोग फिश कल्चर में पढ़ेंगे। ओके बच्चा, तो फिश कल्चर को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें, लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था, हमने क्या पढ़ा था लास्ट लेक्चर में? हम लोगों ने पढ़ा था लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने aquaculture के बारे में पढ़ा था। किसके बारे में पढ़ा था? aquaculture. तो aquaculture में हम लोगों ने प्रॉन कल्चर के बारे में पढ़ा था ना, उसके बाद पर्ल कल्चर के बारे में ना, उसके बाद हम लोगों को फिश कल्चर के बारे में पढ़ना था। ठीक है, aquaculture में ही कोरल का कल्चर भी पढ़ा जाता है। ठीक है, तो आज हम लोग पढ़ेंगे फिश कल्चर, क्योंकि यह लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने प्रॉन कल्चर और पर्ल कल्चर के बारे में पढ़ लिया था। एक क्वेश्चन है, फादर ऑफ पर्ल इंडस्ट्री कौन है, ये क्वेश्चन बता दीजिए। तो समझ ले भैया आप लोगों ने पढ़ के आया है। और, और which layer is called mother of pearl layer, ठीक है, मदर लेयर। ठीक है, बस दो क्वेश्चन आप बताइए हमको। और आज हम लोग पढ़ रहे हैं फिश कल्चर। तो आइए देखते हैं फिश कल्चर। फिश कल्चर का मतलब क्या है? कल्चर ऑफ फिश। क्या? Culture of fish. तो फिश का कल्चर करना ही फिश कल्चर है। अच्छा बताइए फिश किस फाइलम का मेंबर है? तो आप बताएंगे ये फाइलम एनिमे, फाइलम एनिमेलिया का है, और सॉरी फाइलम इसका है कार्डेटा। ये फाइलम कार्डेटा का मेंबर है। कार्डेटा आपको आगे सेकंड पेपर में पढ़ना है, वहाँ पे आपको अच्छे से फिशेस के बारे में बताएंगे। ठीक है, तो जैसे इसको कार्डेटा को च-, अम, क्लास में बांटा गया ना, टेट्रा, पिसीज और टेट्रापोडा में, ठीक है। तो पिसीज ये सुपर क्लास है, ठीक है। पिसीज और टेट्रापोडा में डिवाइड किया गया है, तो पिसीज वाले क्लास में ही फिशेस आते हैं, ठीक है। टेट्रापोडा में आगे फिर रेप्टाइल, बर्ड्स, मैमल है। ओके बच्चा, तो फिश को, फिश किसका मेंबर है? कार्डेटा का मेंबर है। और आप जानते हैं मछली जल की रानी है, मतलब फिश जल में रहती है, ठीक है। तो हम लोग इनका कल्चर करेंगे, लेकिन इनका कल्चर कहाँ किया जाएगा? वाटर मीडियम में। किस में कल्चर किया जाएगा? वाटर मीडियम में। आप तो जानते ही हैं वाटर मीडियम ही इनका घर है। ओके बच्चा, तो आइए देखते हैं हम लोग फिश कल्चर क्या है। पहले इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, या फिर कह लीजिए इसमें हम थोड़ा सा देखेंगे इनका जनरल इंट्रोडक्शन ना। देखिए, fish is a source of animal protein. Fish से हमको क्या प्राप्त होता है? फिश से हमको प्राप्त होता है प्रोटीन। और प्रोटीन, प्रोटीन हमारे शरीर का क्या है? बिल्डिंग ब्लॉक है। क्या है? बिल्डिंग ब्लॉक है। देखिए हमारे शरीर का प्रोटीन क्या है? ये बिल्डिंग ब्लॉक है हमारे शरीर का। हमारे शरीर में जितने भी स्ट्रक्चर बनते हैं वो प्रोटीन के बने होते हैं। तो हमारे शरीर में प्रोटीन का बहुत ही ज़्यादा यूज है। और प्रोटीन को हम जैसे प्लांट सोर्स से भी लेते हैं ना, प्लांट सोर्स से भी लेते हैं, तो प्लांट सोर्स से भी लेते हैं, लेकिन प्रोटीन जो फिशेज होती हैं इनमें गुड अमाउंट में होता है। जो लोग फिश वगैरह खाते हैं वो लोग उसको प्रोटीन के लिए लेते हैं, ठीक है, ओके। तो fish is good source of protein. Fish में अच्छा प्रोटीन का सोर्स पाया जाता है। और प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? दालों में हमारे प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है, in our food. Okay, today protein deficiency is world most serious, serious human malnutrition problem. आपको पता है इस टाइम प्रोटीन डिफिशियंसी, डिफिशियंसी का बहुत सारे लोगों को बीमारियां हैं। प्रोटीन डिफिशियंसी से बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, ठीक है। तो हम वर्ल्ड में प्रोटीन डिफिशियंसी से ह्यूमन को माल न्यूट्रिशन हो जाता है, मतलब सही से उनको भोजन नहीं मिल रहा है, न्यूट्रिएंट सही से नहीं मिल रहा है ना। उन अगर प्रोटीन नहीं मिलेगा तो उनके शरीर में जितनी भी संरचनाएं बन रही हैं वो बन नहीं पाएंगी। तो वर्ल्ड में ही सीरियस प्रॉब्लम है प्रोटीन की कमी, ठीक है। And thirty to forty percent of world population suffering from protein deficiency. World में जितनी भी पॉपुलेशन है टोटल thirty to forty percent population क्या प्रोटीन डिफिशियंसी सफरिंग सफर कर रही है, ठीक है। क्योंकि प्लांट इतना प्रोडक्ट नहीं है जितना जिस हिसाब से जनसंख्या है, तो इस प्रोटीन डिफिशियंसी की कमी थोड़ा बहुत ये फिश वगैरह भी करती हैं। बहुत सारे लोग फिश खाते हैं तो उनको दालों पे बहुत ज़्यादा डिपेंड नहीं होना होता है, तो अपनी ये प्रोटीन की कमी वो फिश के माध्यम से भी पूरा कर लेते हैं। ओके बच्चा, Fish culture in India done under the control of, हमारे इंडिया में फिश कल्चर किसके कंट्रोल में होता है? तो यहाँ पे दिया गया है Central Inland Fisheries Research Institute. तो हमारे इंडिया में फिश कल्चर किसके अंडर होता है? Central Inland Fisheries Research Institute. Okay, nowadays net production of fish, हमारे इंडिया में नेट प्रोडक्शन ऑफ फिश कितना है? 80,000 किलो पर हेक्टेयर पर ईयर, मतलब एक हेक्टेयर में लगभग 80,000 केजी फिश पर ईयर होती है। एक हेक्टेयर की बात हो रही है। ओके बच्चा, तो देखिए अब aim of fish culture, fish culture का एम क्या है ना? The main aim of fish culture is to obtain maximum yield of fish. सबसे पहला एम क्या है इसका? फिश का हमको मैक्सिमम यील्ड प्राप्त करना है। कितना? इसका हमको ज़्यादा से ज़्यादा फिश प्रोडक्शन करता है ना, ज़्यादा से ज़्यादा फिश प्रोडक्शन करना ही हमारा एम है, क्योंकि प्रोटीन इसके बहुत चाहने वाले हैं, फिश बहुत सारे लोग खाते हैं, तो इन फिश को वो प्रोटीन का जो कमी है, लैक है, और जानते हैं फिश से जो इनका बाई प्रोडक्ट होते हैं उससे बहुत सारे मेडिसिन भी बनते हैं। To obtain palatable and highly nutritive fish, और जो खाने योग्य और हाईली न्यूट्रिटिव फिश हैं उनको भी ऑब्टेन करने के लिए फिश का कल्चर किया जाता है। और by product of fishing industry, और फिश के जो बाई प्रोडक्ट है उनको प्राप्त करने के लिए, ठीक है, इनके बाई प्रोडक्ट का बहुत ही ज़्यादा यूज है, आगे हम आपको बताएंगे। तो मेन एम क्या है फिश कल्चर का? फिश मैक्सिमम यील्ड फिश का ऑब्टेन करना, जो हाई यील्ड वैरायटी या ऑब्टेन करना, और हाईली जो न्यूट्रिशस भी हो, उसमें काफ़ी अच्छा खासा न्यूट्रिशन भी हो, और फिश के बाई प्रोडक्ट को प्राप्त करने के लिए। तो हमारा यही एम है फिश कल्चर का ना बच्चा, ये एम है हमारा फिश कल्चर का। आगे देखिए क्वालिटीज ऑफ कल्चरेबल फिश, अगर हम फिश कल्चर करने जा रहे हैं तो उस फिश की क्या क्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखेंगे अगर हम पॉन्ड में या फिर कोई, उम, यहाँ पे कोई हब बना के फिश का कल्चर करने जा रहे हैं, फिश का पालन करने जा रहे हैं ना, पोखरा में ना, तालाब में हम लोग फिश का पालन करने जा रहे हैं, तो किस फिश को हमको पालन करना है, किस फिश का हमको कल्चर नहीं करना है ना, तो उस फिश की क्या क्वालिटी होनी चाहिए, उस फिश की क्या क्वालिटी होनी चाहिए, उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। देखिए the culturable fishes have following qualities, जो कल्चर करने वाली फिशेज है उनकी बहुत इतनी सब, बहुत सारी क्वालिटी जो होनी चाहिए जो यहाँ पे दी गई हैं। Culturable fishes should have ability to feed on natural food. Culturable fishes should have ability to food on natural food. जिस फिश का आपको पालन करना है वो नेचुरल फूड को खाए, मतलब जो पॉन्ड में, ये देखिए पॉन्ड में एल्गी है ना, एल्गी है, फाइटोप्लैंक्टन है, जू प्लैंक्टन है, जो स्मॉल बैक्टीरिया है ना, जो आर्थ्रोपोडा क्रस्टेशियन के मेंबर हैं उनको खाए, ना कि भैया उनको वीआईपी फूड चाहिए, पका पकाया भोजन चाहिए, दाल चावल सब्जी रोटी बना के दीजिए तब वो खाएंगी। तो मतलब वो खा, जो फीड वो जिस भोजन पे फीड कर रही हैं वो नेचुरल फूड हो, ठीक है, आर्टिफिशियल फूड ना हो कि आर्टिफिशियल फूड ये डाल दीजिए, पिज्ज़ा बर्गर ये सब खाएं। तो ये कौन सा फूड खाएं फिशेज हमारी जो जिनका हम पालन कर रहे हैं, ये नेचुरल फूड खाएं। कैसा फूड खाएं बच्चों? नेचुरल फूड खाएं। ये फिश देखिए एक बन गया। तो जो फिश हो वो नेचुरल फूड खाए। ओके बच्चा, fishes, culturable fishes should have ability to feed on artificial diet. जो आर्टिफिशियल डाइट बन रहा है, जैसे फिश, फिश में पता है ग्रोथ हार्मोन डाल के वो सब डाइट इसको दिया जाता है, वो भी खाए, ठीक है। Should consume small quantity of food for development. और देखिए वो अपने डेवलपमेंट के लिए भैया ढेर सारा भोजन ना करे, स्मॉल क्वांटिटी ऑफ भोजन करे और ताकि उसका डेवलपमेंट हो सके। अगर ढेर सारे भोजन करेगी तो हमको ज़्यादा कॉस्ट पड़ जाएगा, ज़्यादा हमारा खर्च पड़ जाएगा। तो वो नेचुरल फूड खाए और जो हमको, जो हम आर्टिफिशियल फूड दे रहे हैं फिश के लिए वो भी खाए, और वो क्या खाए, वो स्मॉल क्वांटिटी में फूड खाए, थोड़े मात्रा में फूड भोजन ले। ओके बच्चा, ढेर सारा फूड ना ले। Should be herbivorous in nature. Fishes जो जिसका हम कल्चर कर रहे हैं वो हर्बीवोरस हो, हर्ब को खाए, ना कि सिर्फ, सॉरी, हर्ब को खाए, ना कि अगर वो कार्निवोरस होगा, कार्निवोरस होगा तो जो अलग स्पीसीज, जो फिश की मान लीजिए अलग स्पीसीज का हम उसमें कल्चर कर रहे हैं, अपने अलग, अपने, अपने मतलब अलग फिश को ही शिकार कर जाएगा। और कोई उसको अगर मांसाहारी होता, अगर होगी फिश तो अपने ही स्पीसीज के अलग फिश को खा जाएगी अगर उसको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हम जिस फिश का कल्चर कर रहे हैं वो फिश हर्बीवोरस होना चाहिए, ओके, क्योंकि हम, हम देखिए इतनी जगह में कल्चर करवाएंगे, अगर वो कार्निवोरस होगी, अगर उसको मांस नहीं दिया गया तो क्या करेगी वो, अपने ही स्पीसीज के, के लोग खाना शुरू कर देगी, जो और फिशेज है उनको फीड करना शुरू कर देगी ना, तो वैसे ही तालाब में वो सारी फिश को ख-, ख़त्म कर देगी। तो हमको जिस फिश का पालन करना है वो हर्बीवोरस हो, ठीक है बच्चा। जो इस तालाब में जो एल्गी लाइकेन वगैरह ग्रो कर रहे हैं, फंजाई वगैरह ग्रो, ग्रो कर रहे हैं, उनको खाइए वो, ठीक है। Should be able to tolerate a, a sudden change in climatic condition and nature of water in pond. वो मतलब जो अगर इन्वायरमेंट में थोड़ा बहुत चेंज हो रहा है, जिस इन्वायरमेंट में ये रह रही है, पॉन्ड में ये रह रही है, अगर वहाँ के क्लाइमेट में थोड़ा बहुत चेंजेस हो रहा है तो उसको वो फेस कर चुके, टॉलरेट कर सके। ये नहीं कि भैया ये गर्म पानी में है, थोड़ा सा ठंडी पड़ी, ये सब मछलियाँ मर गई, या फिर ठंडे इनको ठंडा थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा गर्मी मिली, सारी मछलियाँ मर गई। तो अगर थोड़ा बहुत जो इन्वायरमेंटल चेंज हो रहा है उसको ये टॉलरेट कर सके, ठीक है बच्चा।
तो हमारी फिश जिसका हम कल्चर कर रहे हैं वो इन्वायरमेंटल में थोड़ा बहुत चेंजेस जो हो रहे हैं उसको वो टॉलरेट कर सकें ना। Should be fast growing, can be attain good length and weight both. देखिए जिस फिश का कल्चर करना है वो फास्ट तेजी से ग्रो करे, यानी कि भैया पाँच साल में आप इतनी बड़ी हो, ठीक है, तो ये बहुत फास्ट ग्रो करे और इनका लेंथ भी काफ़ी अच्छा खासा हो ना, लेंथ भी अच्छा खासा हो और वेट भी अच्छा हो, तभी ना हमको पैसा मिलेगा बेच के फिश को। अब भैया हम दस साल कल्चर किए जी, आप छोटी से बड़ा छोटी ही रह जाओ और वेट भी ना हो आपका, लेंथ भी ना हो, तो हम क्या करेंगे, हमको घाटा ही होगा ना। तो फिर हमको कम टाइम में ज़्यादा प्रोडक्ट चाहिए, ज़्यादा प्रोडक्टिविटी चाहिए, तो हमको ऐसे फिश का पालन करना है जिसका वेट भी हाई हो और उसमें उसका लेंथ भी हाई हो और उसमें न्यूट्रिटिव वैल्यू भी अच्छी खासी हो और वो फास्ट ग्रो भी करे। Should live in pond with other fishes without any disturbance. मतलब अगर पॉन्ड है उसमें ढेर सारी फिश की वैरायटी हो, जैसे कटला हुआ, रोहू हुआ, सिंगी वगैरह, हर मतलब ये सब हर फिश के साथ ये रह सकें। ये नहीं कि भैया कटला का है, भैया हम अकेले रह तालाब में, हम अकेले रहेंगे, कोई नहीं मेरे साथ रह सकेगा, तो ऐसा ना हो। डिफरेंट टाइप की फिशेज इस तालाब में रह सकें एक साथ। ओके बच्चा, बिना किसी को डिस्टर्ब किए हुए। Should be resist against disease, वो डिजीज के प्रति रेजिस्ट हो, रेजिस्टेंट हो, उनको कोई बीमारियाँ ना हो ना, ऐसा उनको बनाया जाए, अगर उनका कल्चर किया जाए, ऐसे फिश हो जो बीमारियों के प्रति रेजिस्टेंट हो। शुड बी प्रोलिफिक ब्रीडर, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में रिप्रोडक्शन करे, ढेर सारे अपने प्रोजनी को या फिर बच्चों वो एग्स को दे, ठीक है, ताकि उनमें से इनका ढेर सारा एडल्ट निकल, लार्वा निकले और ढेर सारे इनके बच्चे हों, ठीक है। Should be palatable and much nutritive, ये खाने योग्य हो और बहुत ज़्यादा इनमें न्यूट्रिटिव वैल्यू हो। तो देखा आपने इतने सारे फिश के क्या है, जिस कल्चर फिश का कल्चर करना है हमको इतनी सारी क्वालिटीज होनी चाहिए। मतलब वो नेचुरल फूड पे खाए और आर्टिफिशियल डाइट पे भी खाए और भोजन को कम क्वांटिटी में हो, हर्बीवोरस हो ना, और सड-, जो इन्वायरमेंट में चेंज हो रहा है सडन वो उसको टॉलरेट कर सके, फास्ट ग्रोइंग हो और उसका लेंथ और वेट, वेट भी अच्छा खासा हो, ठीक। Should be live in pond with other fishes, ये अदर फिशेस के साथ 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 रहे। Able to resist against disease, disease के प्रति रेजिस्टेंट हो, मतलब इसको कई बीमारियाँ ज़्यादा ना हो, ताकि अगर बीमारियाँ हो जाएंगी पूरा भैया हमारे तालाब की फिशें मर जाएंगी, क्या हमको बहुत लॉस हो जाएगा ना। शुड बी प्रोलिफरेट ब्रीडर, बहुत तेज़ी से ब्रीडिंग करे, बहुत तेज़ी से रिप्रोडक्शन करे ताकि अपने प्रोजेनी को आगे बढ़ाए। Should be palatable and much nutrition, खाने योग्य हो और न्यूट्री-, न्यूट्रिशन भी अच्छा खासा इसमें हो, ठीक है। अब देखिए फिश प्रोडक्शन, अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे किस टाइप की फिश कल्चर हो रही है, ठीक है। यहाँ देखिए, fish is source of animal protein in our food. Fish हमारे फूड में जो प्रोटीन होता है, देखिए हमको फूड में क्या चाहिए, प्रोटीन चाहिए, कार्बोहाइड्रेट चाहिए ना, लिपिड चाहिए और मिनरल्स चाहिए ना, तो ये चाहिए हमको, वाटर चाहिए। तो जो प्रोटीन का सोर्स ये दालें, मीट वगैरह, मांस वगैरह, मछली वगैरह ये होती हैं। तो हमारा जो प्रोटीन सोर्स है हमको फिश से भी प्राप्त हो सकता है, ठीक है। Depending upon the mode of obtaining fish there are two way obtaining fish. Fish को ऑब्टेन करने का दो वे, दो तरीका है, फिश को प्राप्त करने का दो तरीका है। देखिए, या फिर आप जो नेचुरल हैबिटेट है, मान लीजिए ये रिवर है, इस रिवर में फिश रह रही हैं, आप यहाँ जाके इसको पकड़ लीजिए। या फिर ये सी है ना, सी है, सी से जाइए आप फिश को जिस भी मेथड से भी आके पकड़ के लेते आइए, ठीक है, पकड़ लाइए, ओके। ये हो गया एक बार, एक मेथड ये हो गया। या फिर आप पॉन्ड, पॉन्ड बनवाइए, उसमें फिश का कल्चर करिए, ओके। तो दो मेथड हो गए ना, एक नेचुरल हैबिटेट से, एक आपको क्या करना है, कल्चर करना है। तो इसी को हम लोग देखेंगे। कैप्चर फिशरीज, पहला है कैप्चर फिशरीज। कैप्चर फिशरीज का मतलब the fish is caught from the natural sources both marine and inland. इसमें क्या करेंगे हम लोग, कैप्चर फिशेस में जैसे जो नेचुरल हैबिटेट में सी है, लेक है, पॉन्ड, सॉरी पॉन्ड नहीं, सी है, लेक है, रिवर है, जो नेचर के द्वारा वाटर बॉडी बनी है, जो नेचर के द्वारा जो जल वगैरह है, उसमें से फिश को पकड़ना क्या है, कैप्चर फिशरीज, फिश को पकड़ना। जैसे रिवर है वहाँ से फिश को आप पकड़ लीजिए, समुद्र से फिश को पकड़ लीजिए, लेक से फिश को पकड़ लीजिए ना, वहाँ से फिश को पकड़ लीजिए, ये क्या है, कैप्चर फिशरीज, मतलब फिश को आप नेचुरल हैबिटेट से पकड़ लीजिए, ओके, ये एक हो गया। या फिर आप कल्चर फिशरीज, या फिर फिश को आप कल्चर करिए ना। It is cultivated rearing and harvesting to fish. आप पॉन्ड बना के वहाँ पे फिश का कल्चर करिए, फिर उसका रियरिंग करिए और उसका हार्वेस्टिंग करके उसको वहाँ से पकड़ के ले जाके बेच दीजिए मार्केट में। ये हो गया। तो दो टाइप, दो वे है फिश को ऑब्टेन करने का। कैप्चर, आप नेचुरल हैबिटेट से जाके फिश को पकड़ लीजिए या फिर इनका कल्चर करिए, दो मेथड हो गया। देखिए अब देखिए जो ये कैप्चर, ये जो कैप्चर, ये कल्चर फिशरीज है, ये भी आगे दो टाइप का है। पहला है मैराइन फिशरीज। तो मैराइन फिशरीज में देखिए क्या है, the popular marine fish variety, marine fish की वैरायटी क्या है, जो मैराइन वाटर में फिश का कल्चर किया जाता है उसकी वैरायटी क्या क्या है। The popular marine fish variety are क्या क्या है, पॉम्फ्रेट, पॉम्फ्रेट है, देखिए पॉम्फ्रेट को लोग बहुत चाव से खाते हैं, मकरेल, टूना, सार्डिन्स। तो ये जो मैराइन फिश कल्चर जो हम लोग सी वाटर के किनारे, जैसे समुद्र है ना, इसके किनारे किनारे आप लोग तालाब बना के यहाँ पे फिश का कल्चर करते हैं, ठीक है।
तो जो मैराइन फिशरीज है, मैराइन वाटर में इनका कल्चर किया जाता है, उनमें से कौन कौन सी मुख्यतः हैं? उनमें से है पॉम्परेट, मॉकरेल, टूना, सार्डिन्स। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी है जिनका मराइन वाटर में कल्चर किया जाता है। They are cast by fish net from boat. Some marine fishes are form in sea water. They include prawns, mullets, mussel, oyster etc. We get pearl from oyster. Oyster से पर्ल प्राप्त होता है, तो पता है आपको। इनलैंड फिशरीज क्या है? Culture fisheries is done in fresh water where sea water and other fresh water mix together. इसमें क्या होता है पता है? इसमें फिश का कल्चर कहाँ होगा? फ्रेश वाटर में, और कभी-कभी इसमें सी वाटर और फ्रेश वाटर दोनों मिक्स कर दिया जाता है। और इसमें क्या है, the common fishes farm in, जो इस इनलैंड फिशरीज में जिन जिन फिश का कल्चर होता है उसमें है देखिए रोहू। रोहू क्या है? हमारी राष्ट्रीय फिश है ना। कैटला है, मार्जिनल है, मार्जिनल नहीं, मरिंगल है, ग्रास कार्प है, सिल्वर कार्प है, तो कॉमन कार्प है। इन सब फिशेस का जो इनका कल्चर किया जाता है फ्रेश वाटर में या फिर फ्रेश वाटर सॉल्ट वाटर को मिला के। ओके बच्चा, तो हम लोगों ने दो देख लिया, मैराइन फिशरीज और इनलैंड फिशरीज। अब देखते हैं हम लोग composite fish culture. Composite fish culture देखिए, कंपोजिट फिश कल्चर क्या है? तो आपने यहाँ देख लिया फिश कल्चर, फिश, फिश को हम लोग दो तरीके से प्राप्त कर सकते हैं ना, कैप्चर द्वारा, नेचुरल हैबिटेट से फिश को पकड़ के, या फिर कल्चर द्वारा। और कल्चर में हम लोग, आप लोगों ने देखा मैराइन फिशरीज और इनलैंड फिशरीज। मैराइन फिशरीज में मैराइन वाटर में, मैराइन वाटर में फिश का कल्चर और इनलैंड में फ्रेश वाटर में या फिर marine water fresh water mix करके फिश का कल्चर। ठीक है, इनमें कॉमन स्पीसीज क्या क्या है? इनमें कॉमन स्पीसीज देखिए पम्परेट है, मोकरेल है, टूना है, सार्डिन्स है। और इसमें क्या क्या है? इसमें देखिए कैटला है, मैरिगल है, ग्रास कार्प है, सिल्वर कार्प है और रोहू है। ये सब कॉमन है जो फ्रेश वाटर में इनका कल्चर किया जाता है। अब देखिए composite fish culture. Composite fish culture का मतलब एक हैबिटेट में, जैसे इस पॉन्ड में हम ढेर सारे फिश की वैरायटी, यहाँ पे रोहू भी रख दिए, कटला भी रख दिए ना, और फिर मैरी मैरीगल भी रख दिए, तो ढेर सारे फिशेस को एक ही हैबिटेट में कल्चर कराना क्या है? कंपोजिट फिश कल्चर ना। संगठित रूप से फिश का कल्चर करवाना क्या बोलते हैं इसको? कंपोजिट फिश कल्चर। ठीक, क्या बोलेंगे? Composite fish culture. तो आइए देखते हैं हम लोग कंपोजिट फिश कल्चर क्या है। देखिए कंपोजिट फिश कल्चर, देखिए कंपोजिट फिश कल्चर में देखिए, इन दिस कल्चर सिस्टम, इस कल्चर सिस्टम में the combination of five to six species of fish is cultured in single pond. देखिए एक पॉन्ड में जिसमें आपको फिश का कल्चर करता है उसमें बस एक ही वैरायटी का कल्चर मत करिए, बस कटला का ही अगर कल्चर करना है उसका ही मत करिए। आप क्या करिए, इसमें कटला का भी बीज सीड डाल दीजिए, मतलब इनके बच्चे छोटे छोटे जो इनके बच्चे होंगे उनको डाल दीजिए, रोहू के को भी इसमें डाल दीजिए और मैरीगल को भी डाल दीजिए। तो लगभग पाँच से छः, छः डिफरेंट स्पीसीज की फिशेज को आप एक साथ ग्रो करवाना ही आपका क्या है, कंपोजिट फिश कल्चर। ठीक है, कंपोजिट फिश कल्चर क्या है, combination of five to six species of fishes is cultured in single pond. एक सिंगल पॉन्ड में लगभग पाँच से छः स्पीसीज ऑफ फिश का कल्चर किया जाता है। There are Indian origin and three क्या है, there are of Indian origin and three of exotic, exotic breed. इनमें से जो कंपोजिट फिश कल्चर में जिन फिश का कल्चर किया जाता है उनमें से कुछ इंडियन ओरिजिन की है और उसमें से तीन पता है जो बाहर से लाई गई हैं, उसी को बोल रहे हैं एग्जोटिक ब्रीड। किसी और देश से लाया गया है इसी को बोल रहे हैं एग्जोटिक ब्रीड ना। इंडियन ब्रीड में देखिए कौन कौन सी है, इंडियन ब्रीड में देखिए मोस्टली कैटला होती है, रोहू होती है और मैरिजल होती है। इन तीन फिशों को मोस्टली देखिए ये इंपॉर्टेंट है कंपोजिट फिश कल्चर में। कंपोजिट फिश कल्चर आप देखेंगे हो सकता है आपको एक नंबर में, सॉरी वेरी शॉर्ट में या फिर शॉर्ट में कंपोजिट फिश कल्चर पूछा जा सके। वैसे pisciculture तो आएगा ना। तो, तो इंडियन ब्रीड है जो कंपोजिट फिश कल्चर में यूज किया जाता है वो क्या है, कटला है, रोहू है, मैरिगल है। ठीक है, और जो एग्जोटिक ब्रीड है उसमें क्या है, सिल्वर कार्प है, ग्रास कार्प है और कॉमन कार्प है। ठीक है, जो किसी अन्य देश से लाया गया है हमारे इंडिया में। आप इसमें जानते हैं जो कंपोजिट फिश कल्चर है इसमें क्या होता है, जैसे एक फिश यहाँ पे भोजन, यहाँ से भोजन लेगी, एक फिश यहाँ पे रहती है, एक फिश यहाँ पे रहती है, तो एक दूसरे को लोग डिस्टर्ब नहीं करते हैं क्योंकि जो बॉटम पे फूड वगैरह रहेगा वहाँ से ये अपना भोजन लेगी, जो मिडिल में माइक्रो ऑर्गेनिज्म वगैरह जो प्लांट वगैरह रहेंगे तो ये फिश यहाँ से भोजन लेगी, और जो सरफेस पे भोजन रहेगा ये फिश जो सरफेस पे रह रही है वो यहाँ से लेगी। तो इसको बोल रहे हैं बॉटम, ये मिडिल में और ये सरफेस पे। ठीक है, तो देखिए इनका क्या करेक्टर है। देखिए जो कैटला है, catla is surface feeder. Surface देखिए ये तालाब है, इसका जो अपर यहाँ वाला सरफेस जो यहाँ इन्वायरमेंट है और ये जो ऊपर वाला है इसे ही सरफेस, और यहाँ जो नीचे वाला तलहटी है उसको बोलेंगे बॉटम। तो ये जो कटला है वो सरफेस फीडर है, ये इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट है। कटला क्या है, surface feeder that feeds on small animal. जो छोटे छोटे एनिमल जैसे हाइड्रा वगैरह है, वलिस्नेरिया वगैरह है ना, डेफनिया वगैरह है, इन लोग को ये कैटला खाती है। जो ये कैटला फिश है ये सरफेस फीडर है और सरफेस के पॉन्ड के इस सरफेस पे यहाँ पे जो होते हैं छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म उनको ये खाती है। और जो सिल्वर कार्प है, जो अगला है silver carp is also surface feeder, ये भी सरफेस फीडर है, but mostly feed on phytoplankton. ये माइक्रोस्कोपिक एनिमल को खाती है लेकिन ये माइक्रोस्कोपिक प्लांट को खाती है। तो अच्छा है ना, इन ये इनके भोजन को और ये इनके भोजन को डिस्टर्ब नहीं करेंगी। सिल्वर कार्प बोला भैया आप एनिमल को खा रहे हैं तो भैया हम स्मॉल माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्लांट को खाएंगे, जैसे फंजाई छोटे छोटे हो गए, एल्गी हो गई, इनको खाएंगे ये। ओके, छोटे छोटे ब्रायोफाइट अगर वाटर में रिक्सिया वगैरह ग्रो कर रहे हैं उनको खाएंगे। और जो कि रोहू जो है, रोहू बहुत इंपॉर्टेंट है, rohu feed in the middle zone of pond. और रोहू कहाँ रहता है, यहाँ बीच में रहता है। यहाँ पे कटला हो गई और सिल्वर कार्प हो गया और रोहू बीच में हो गया। और जो ग्रास कार्प है, जो ग्रास कार्प है feed on water weeds in middle of middle zone. और जो ये देखिए जो रोहू है ये मिडिल जोन में रहता है। और देखिए और जो ग्रास कार्प है ये वाटर में वीड जो है मिडिल जोन में उसको खाता है, ठीक है। और जो मैरिगल है, मैरिगल बॉटम फीडर, ये बॉटम पे रहता है, यहाँ पे रहता है। Okay, common carp is also common bottom feeder but feed on decaying vegetation. जो कॉमन कार्प है वो भी बॉटम फीडर है, लेकिन यहाँ पे जो dead and decaying organic matter है, जैसे कोई मान लीजिए छोटा बहुत प्लांट है, थोड़ा बहुत प्लांट है छोटा सा, वो यहाँ पे डेड हो गया, यहाँ पे आके डिस्ट्रॉय हो रहा है ना अर्थ में मिलने के लिए, तो ये जो डिस्ट्रॉइंग मटेरियल है, डेड मटेरियल है, उस पर ये फीड करता है, उसी को ये खाता है। तो हो गया ना, कोई किसी के भोजन को डिस्टर्ब नहीं कर रहा है। एक लोग अगर इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म को खा रहे हैं, एक लोग फाइटोप्लैंक्टन को खा रहे हैं, एक लोग बीच में रह रहे हैं वो एनिमल को खा रहा है, दूसरा प्लांट को खा रहा है। और ये कोई सरफेस पर आके सरफेस पे या बॉटम पे खा रहा है, और कोई बॉटम में जो डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर है उसको खा रहे हैं, और कोई बीच में रह के जो वीड है उनको खा रहा है। ठीक, तो देख रहे हैं आप लोग कंपोजिट pisciculture में कोई किसी को डिस्टर्ब नहीं कर रहा है ना। जैसे एक साथ एक फैमिली में ढेर सारे लोग रहते हैं, ये भी अपना फैमिली की तरह रहते हैं, भैया हम आप लोग रहिए साथ में, हम लोग रहते हैं। ओके, तो आप लोगों ने देख लिया कंपोजिट फिश कल्चर। अब देखते हैं हम लोग advantage of composite fish culture. Composite fish culture के क्या फ़ायदे हैं, आप तो देखेंगे बहुत सारे फ़ायदे हैं, हैं ही नहीं फ़ायदे। ढेर सारे फिश को एक साथ ग्रो करवाया जा रहा है, कोई किसी को डिस्टर्ब नहीं कर रहा है, और भोजन का अच्छा खासा यूटिलाइजेशन भी हो जा रहा है ना। These fish do not compete for food because they have different type of food habitat.
तो देख रहे हैं आप लोग, ये फिश किसी, किसी से भोजन के लिए कंपटीशन नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर एक लोग प्लांट को स्मॉल प्लांट को खा रहे हैं, अगला स्मॉल एनिमल को खा रहा है ना, फाइटोप्लैंक्टन तो एक जू प्लैंकटन को खा रहा है, कोई बीच में वीड को खा रहा है तो कोई बीच वाले जो बीच में यहाँ मिडिल में जो प्लांट रहे हैं उनको खा रहे हैं, और कोई बॉटम पे सैप्रोफिटिक है तो कोई यहाँ बॉटम पे जो प्लांट है उसको खा रहा है। ठीक है, तो देख रहे हैं आप लोग यहाँ पे भोजन के लिए कोई कंपटीशन नहीं हो रहा है। The food available in all zone of the pond is utilise due to their food habitat. देखिए पॉन्ड में जितने जोन में, देखिए जो यहाँ पे फूड है ना, यहाँ पे सरफेस पे फूड है वो बीच में नहीं होगा, और जो यहाँ नीचे है वो यहाँ पे नहीं होगा। तो जो फूड है, फूड का अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन हो जा रहा है। ओके, और देखिए देख रहे हैं आप लोग six different varieties can be reared in the same pond. एक ही पॉन्ड में लगभग पाँच छह वैरायटी की फिशेस को हम लोग कल्चर कर सकते हैं। Fish yield is very high, और इसमें फिश का यील्ड भी बहुत हाई होता है। एक ही पॉन्ड में हम लोग डिफरेंट वैरायटी का फिशेस ग्रो कर लेना तो फिश यील्ड हाई होगा ही। ठीक है, अब डिसएडवांटेज देखिए क्या है, इनको करने से घाटा है। देखिए most of the fish breed only during the monsoon. देखिए इनमें से सब फिश हमेशा रिप्रोडक्शन नहीं करती हैं, मोस्टली जो फिश हैं केवल मानसून के टाइम ही ब्रीडिंग करती हैं। एक ये डिसएडवांटेज हो गया। If all of them lay egg at the same time there will be a big problem to distinguish the egg. ये बात तो अच्छा है, अगर सब फिशेस एक ही साथ एक ही सीजन में एग ले करने लगी तो क्या होगा, हमको कैसे पता चलेगा ये कैटला का एग है या फिर ये रोहू का है ये, या फिर ये कॉमन कार्प कार्प का एग है या फिर सिल्वर कार्प का एग है ना, हमको कैसे पता चलेगा। तो अगर ये एक ही टाइम में एग दे दी तो नहीं पता नहीं चल पाता है कि किसका एग कौन सा है। Okay, there is a lack lack of good quality fishes seed available. यहाँ पे जो फिश का सीड हमको प्राप्त होगा, जो इनका एग प्राप्त होगा, क्वालिटी उनकी अच्छी नहीं होती, तो ये इनका डिसएडवांटेज है। ठीक है, देखिए फायदा तो बहुत सारे हैं लेकिन एक दो डिसएडवांटेज भी हैं। ओके, तो इन सबको आप याद रखिएगा। अब देखते हैं method of fishing. Method fishing का मतलब क्या है, फिश को पकड़ना ना, यहाँ पे याद रहेगा method of fishing, F I S H I N G. Fishing मतलब फिश, फिश को पकड़ना। फिश को कैसे पकड़ेंगे, जैसे वाटर नेचुरल हैबिटेट में है, सी में है, या फिर रिवर में है, या फिर पॉन्ड में है, तो फिश को हम लोग कैसे पकड़ेंगे, तो वही फिश को पकड़ने का यहाँ पे तरीका बताया जाएगा। तो ये क्या है, oldest art of fishing in the form of stone and spear.
देखिए जब कोई जो आप लोग देखते होंगे बहुत पुरानी जो मूवी होगी, आप लोग उसमें देखेंगे लोग फिश को कभी-कभी यूट्यूब पे डाल के देखिएगा, अभी भी दिखाता है, मूवी भी नहीं वैसे भी आएगा। आप देखेंगे लोग पत्थर के नीचे फिश को दबा देते थे, स्टोन के नीचे, या फिर भाला लेके फिश को भाले से मारते थे और फिश मर जाती थी उसको पकड़ लेते थे ना। देखेंगे कोई प्रजातियाँ रहती हैं अगर ना, वो लोग ऐसे पकड़ती हैं, कभी-कभी यूट्यूब पे वीडियो आता है ना, तो वो क्या करते हैं पहले स्टोन से फिश को दबा देंगे, स्टोन से जब वो मृत हो जाएँगी उसको पकड़ लेंगे, या फिर भाले से उसको मार, उसको मार देंगी, वो जख्मी हो जाएगी, उसको पकड़ लेंगे। तो ये पुराना हैबिट था। But now there are following method of fishing in our country. But हमारे देश में ये बहुत सारे अब फिश को पकड़ने के लिए मेथड डेवलप हो चुके हैं। There are following method of fishing. यहाँ पे बहुत सारे फिश को पकड़ने का मेथड बताया गया, आप लोग देखिए। पहला है स्ट्रैंडिंग। स्ट्रैंडिंग है S T R A N D I N G. पहला मेथड है स्ट्रैंडिंग। इस मेथड, इस मेथड में देखिए क्या होता है। देखिए वाइडली यूज्ड इन, कहाँ यूज होता है ये? Shallow water resources in which some of the shallow area of the pond is separated from the main body by throwing up a low earthen booth when almost all the water are thrown out from, from the area fishes are gathered. देखिए इसका मतलब क्या है पता है आपका? स्ट्रैंडिंग का मतलब, जैसे देखिए हमने एक तालाब में यहाँ फिश का कल्चर करवाया, इसमें हम लोग क्या करेंगे इस प्रकार में जानते हैं जब फिश अच्छे से ग्रो हो जाएँगी हम क्या करेंगे एक साइड से फिश का पानी निकाल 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 जब तक पूरा पानी ख़त्म नहीं कर देंगे तब तक पूरा पानी निकालते रहेंगे। जब पानी पूरा निकल जाएगा फिश ऑटोमेटिक फिश बाहर आ, इनको हम लोग पकड़ लेंगे। ऐसे ही है जैसे देखिए सब अगर हम लोग मान लीजिए रिवर के किनारे, इस रिवर के किनारे फिश को पकड़ना है तो किसी तरीके से यहाँ पे जो फिश है यहाँ पे कोई बैरियर लगा के रोक देंगे पानी, पानी को फिर यहाँ से बाहर फेंकते जाएँगे फेंकते जाएँगे फेंकते जाएँगे, फिश तो बीच में यहाँ पे रह ही जाएँगी ना, क्योंकि फिश को तो हम लोग फेंकेंगे नहीं, फिश को फेंकेंगे तो पकड़ लेंगे, तो फिश को यहाँ से पकड़ लिया गया। ओके, आपको देखिए फिश पकड़ने की <laughs> कला बता रहे हैं। ओके, कैसे आपको फिश पकड़ना है, आप लोग भी फिश पकड़िएगा। अगला है, अगला है आपका एंजलिंग। क्या है एंजलिंग? देखिए एंजलिंग क्या है, एंजलिंग देखिए it is very common method for fishing. ये बहुत कॉमन मेथड है फिश पकड़ने का। It is done with the help of fishing rod. देखते हैं आप लोग फिशिंग रॉड के हेल्प से कोई देखिए तालाब किनारे लोग पकड़ के फिशिंग रॉड के हेल्प से उसमें एक, अ, लोहे का लोहे का हुक लगा रहता है ना, उसी में ये लोग चारा लगा के जब कोई फिश इसको खाने आती है इस चारे को, तो वो इसमें वो बंसी का वो होता है जो लोहे का वो हुक होता है उनको धंस जाता है। ठीक है, तो अगला मेथड हो गया एंजलिंग। अगला है ट्रैप। अब देखिए ट्रैप के द्वारा फिश को कैसे पकड़ा जाता है। देखिए traps are made of basket, basket is plunged into the water where fish is supported to be present. देखिए जैसे ये वाटर बॉडी है तो ये ट्रैप जन पता है लकड़ी का बना हुआ होता है, लकड़ी का बना हुआ होता है ट्रैप। ये कैसे बनता है देखिए, लकड़ी का बना रहेगा ये ट्रैप, कुछ भी हो मान लीजिए ऐसे लकड़ी का रहेगा। इसमें एक दरवाजा टाइप ये लोग बना देते हैं। ऐसा दरवाजा रहता है कि फिश यहाँ पे अंदर आ सकती है लेकिन अंदर से बाहर नहीं जा सकती है। ये लोग इस तरह से सेटिंग करते हैं कि अंदर से बा-, बाहर से पानी से अंदर फिश में चली जाएगी लेकिन अन-, यहाँ से अंदर से पानी फिश बाहर नहीं जाएगी। तो ये ट्रैप वहीं पे रखते हैं जहाँ पे मछलियाँ वगैरह होती हैं, लगता है इनको यहाँ पे मछली है तो ये ट्रैप यहाँ पे फिश फिट कर देते हैं और मछली आके इसमें फंस जाती हैं। ओके, और अगला क्या है, स्कूपिंग। स्कूपिंग क्या है देखिए, द रिम ऑफ रेक्टेंगुलर या triangular over round bamboo frame in used is used and the net is of same size and shape is loosely hung with this frame. इसमें देखिए राउंड हो या ट्राइंगुलर हो या फिर रेक्टेंगुलर एक फ्रेम लेते हैं ना, और उसके इसके पीछे से यहाँ पे जाल लगा देते हैं, जाल लगा देते हैं। अब देखिए इस फ्रेम में यहाँ फिश पकड़े, उम, फिश फंस जाएगी रहने होने के लिए, सोचेगी चलिए भोजन वोजन है अपना तालाब में ये घूमती रहेगी, इसको क्या पता यहाँ पे ये व्यवस्था है कि हमको हम पकड़ा जाएँगे, तो घूमने खाने पीने के लिए जाती है, जाके इस जाल में फंस जाएगी। यहाँ पे घूमते हुए घूमते हुए जाएगी, यहाँ जाल में फंस जाएगी। तो यह है स्कूपिंग मेथड है फिश पकड़ने का। अगला है बाई नेट। आपको पता है जाल के द्वारा फिश को कैसे पकड़ा जाता है। तो इतना ढेर सारा आपको हमने फिश पकड़ने का मेथड बनाया बताया है। देखिए अब तो फिश पकड़ा गया है, फिश पकड़ा गया है। देखिए जहाँ पे ढेर सारे फिश को पकड़ा जाता है तुरंत तो फिश को लोग खा नहीं जाते हैं क्योंकि ढेर सारे फिश का प्रोडक्शन हो रहा है। तो अब फिश को हमको एक्सपोर्ट करना है, जैसे मुंबई से फिश को हमने पकड़ा और यूपी में लाना है, तो जो वो फिश तो यहाँ पे अगर लाते लाते आठ दस दिन हो गए तो यहाँ यूपी में आते आते ये ख़राब हो जाएँगे, डिस्ट्रॉय हो जाएँगी। तब हम देखेंगे अब फिश का प्रिजर्वेशन, फिश को प्रिजर्व कैसे किया जाएगा, क्योंकि जितना फिश को पकड़ा गया पूरा कंजप्शन तो नहीं हो गया, पूरा लोग खा के ख़त्म तो कर नहीं दिए ना, फिश का और भी यूज है, बस खाना है नहीं। तो फिश का प्रिजर्वेशन कैसे हो रहा है, तो फिश को प्रिजर्व कैसे किया जा रहा है, वो मेथड हम लोग देखेंगे।
आगे हम लोग देखेंगे, इसके पहले देखते हैं फैक्टर अफेक्टिंग फिश कल्चर। आगे देखते हैं हम लोग external factor affecting fish culture. Fish culture को अफेक्ट करने वाले क्या-क्या फैक्टर हैं। ये नंबर ऑफ फैक्टर जैसे temperature, light, rain, water, flood, water current, turbidity of water, disease, toxic pollutant, pH, hardness and salinity of water, dissolved oxygen, etc play a vital role in fish culture. आपको तो पता होगा, आप ऐसे ही बता सकते हैं टेम्परेचर, ज़्यादा टेम्परेचर हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया टेम्परेचर, फिशेस मरने लगेंगी। और ज़्यादा एसिडिक सॉइल हो गए या फिर ज़्यादा बेसिक सॉइल हो गया, सॉइल हो गया या फिर वाटर हो गया, तब भी फिश को नुकसान करेगा। ज़्यादा ह्यूमिडिटी है तब भी फिश को दिक्कत होगा ना। तो एक optimum temperature, optimum pressure, optimum light, optimum air, सब चीज़ ऑप्टिमम होना चाहिए जो फिश की ग्रोथ के लिए अच्छा हो। तो यही है जो डिफरेंट सारे फैक्टर है ये फिश के ग्रोथ को अफेक्ट करते हैं। ठीक है बच्चा, यहाँ पे हम लोग देखेंगे फिश की प्रिजर्वेशन कैसे करते हैं। If fish are not preserved it get get spoiled spoiled due to decomposer ना। जो डिकम्पोजर होते हैं, डिकम्पोजर मोस्टली क्या होते हैं, बैक्टीरिया और फंजाई। अगर फिश को प्रिजर्व नहीं किया गया, क्योंकि जितना सारा फिश को पकड़ा गया पूरा तो कंज्यूम कर नहीं जाएँगे, जहाँ पे कई टन फिश को पकड़ा जा रहा है वहाँ पे पूरा कंजप्शन नहीं हो पाएगा। तो अब फिश को हमको प्रिजर्व करना है। क्यों प्रिजर्व करना है? क्योंकि जी, जिस हम लोग जिसका प्रोडक्शन किया उसको हर जगह एक्सपोर्ट भी करना है, भेजना भी तो है। तो अब फिश को प्रिजर्व करना बहुत ज़रूरी हो गया। अगर फिश को नहीं प्रिजर्व करेगा किया जाएगा तो ये डिस्ट्रॉय हो जाएँगे डिकम्पोजर के द्वारा, स्पॉइल्ड हो जाएगा। There are following method of preservation of fishes. यहाँ फिश के प्रिजर्वेशन का डिफरेंट सारा मेथड बताया गया। तो देखिए पहला है रेफ्रिजरेशन। आप लोगों ने देखा होगा बर्फ में मछलियों को लाया, रख के लाया जाता है ना, आप लोगों ने देखा है। तो किसी चीज़ को प्रिजर्व करने के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है बर्फ में पैक कर देना उसको। तो रेफ्रिजरेशन में क्या होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस पे इसका preservation of fishes prevent spoilage for short period. इसको फिशेस को हम लोग जीरो डिग्री सेल्सियस पे प्रिजर्व करेंगे तो ये क्या करेगा, कुछ टाइम के लिए फिश को डिस्ट्रॉय होने से बचा सकता है। ठीक है, अब देखिए डीप फ्रीजिंग। डीप फ्रीजिंग में क्या किया जाता है, before this freezing fishes are washed properly. इस प्रकार के फ्रीजिंग में अगले वाले में बस फिश पकड़े ये लोग और क्या किए, उस फिश को ये लोग बर्फ लगा के रख दिए जीरो डिग्री सेल्सियस पे। ठीक है, लेकिन वो शॉर्ट टाइम के लिए प्रिजर्वेशन होता है, कुछ टाइम दो चार दस आठ दस दिन या फिर दो चार दिन के लिए चलता है। लेकिन डीप फ्रीजर में फ्रीजिंग में क्या होता है, before this freezing fishes are washed properly and kept at temperature minus eighteen degree Celsius for longer period. इसमें क्या होता है, फिश को पहले अच्छे से धूल वगैरह लिया जाता है और उसके बाद उसके बाद फिश को लगभग माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस पे, पिछले वाले में जीरो डिग्री सेल्सियस पे रखना था, इस बार माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस को लॉन्ग टाइम के लिए रखना है। तो फिशेस को माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस पे रखना है। इसमें फ्रीज ड्राइंग मेथड में क्या करते हैं, very expensive process, so very good quality of fishes preserve by this method. ये बहुत एक्सपेंसिव, बहुत खर्चीला प्रोसेस है, इसलिए इसमें उन्हीं फिशों का प्रिजर्वेशन किया जाता है जिनकी डिमांड बहुत ज़्यादा हो, जो बहुत हाई रेट से बिकती हो। ठीक है, तो इसमें जो हाईली एक्सपेंसिव फिशेज है उन्हीं का प्रिजर्वेशन किया जाता है और ये हाईली एक्सपेंस, बहुत ज़्यादा खर्चा भी इसमें होता है। इसमें क्या होता है, फर्स्ट स्टेप इज फ्रीजिंग. इसमें पहला क्या होता है, पहले फ्रिज फिशेज को फ्रीजिंग कर दीजिए, यहाँ पे इसको ठंडे बर्फ में रख दीजिए। Then allow to dry by sublimation. इनके बाद इनको जिसमें आइस में हम लोग रखे हैं उसी आइस के साथ इनको सूखने के लिए रख दीजिए। और सब्लिमेशन के द्वारा, सब्लिमेशन क्या है, इसमें क्या होता है, ठोस डायरेक्ट बिना मेल्टिंग के वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब जानते हैं वाटर से जनरली वेपर कन्वर्ट होता है, लिक्विड से वेपर में कन्वर्जन होता है, लेकिन सब्लिमेशन में क्या होता है, डायरेक्ट सॉलिड ही वेपर में कन्वर्ट हो जाए। ठीक है, तो सॉलिड बिना लिक्विड में कन्वर्ट करे किए हुए ही वेपर में कन्वर्ट हो जाए, भाप में कन्वर्ट हो जाए, तो यही है सब्लिमेशन। उसको फ्रीज वाली जो फिश है फ्रिज में ही रखी है, उसको सब्लिमेशन करेंगे उस फ्रीज को ना, जो बर्फ है उसका ना, उसको सब्लिम सब्लिमाइज्ड करेंगे तो क्या होगा, जो उसका बर्फ है बिना वाटर में चेंज हुए ही वो वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाए, फिर उसका सब्लिमेशन हो गया। इसके बाद क्या करेंगे, आप फ्रिज को लगभग माइनस बीस डिग्री सेल्सियस पे रखेंगे। तो हाईली एक्सपेंसिव प्रोसेस है यह, और इसमें जो गुड क्वालिटी के फिशेस हैं उन्हीं का ही फ्रीजिंग किया जाता है, उन्हीं का प्रिजर्वेशन किया जाता है। अगला है सन ड्राइंग। सन ड्राइंग में क्या है, small size fishes are dried in the sun directly. Small size के फिशेस को प्रिजर्व करना है, छोटे छोटे फिशेस को प्रिजर्व करना है, इसको क्या करते हैं लोग, डायरेक्ट सनलाइट में ही सुखवा के इनको प्रिजर्व कर देते हैं। ओके, अगला है साल्टिंग, साल्ट वाटर से इनका प्रिजर्वेशन। कैनिंग है अगला, फिर स्मोकिंग है, और अगला क्या है, कर्निंग। तो इतने ढेर सारे क्या है फिश प्रिजर्वेशन के मेथड हैं। ये आप लोगों ने देखा फिश प्रिजर्वेशन के मेथड। तो फिश प्रिजर्वेशन के क्या क्या मेथड है, रेफ्रिजरेशन है, डीप फ्रीजिंग है, फ्रीजिंग फ्रीज ड्राइंग है। उसके बाद क्या है, फ्रीज ड्राइंग के बाद फिर उसके बाद क्या है बच्चा, sun drying, salting, canning, smoking और कर्निंग। तो इतने ढेर सारे मेथड से हम लोग फिश को प्रिजर्वेशन करेंगे। उसके बाद उसको ट्रांसपोर्ट के माध्यम से जहाँ ज़रूरत है उसको भेज दिया जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं फिश बाई प्रोडक्ट। एक तो हमको हो गया कि फिश का प्रोडक्शन इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि फिश को खाना है, क्योंकि प्रोटीन डिफिशियंसी है। अब फिश के क्या क्या बाई प्रोडक्ट है, देखिए जो फिश के बाई प्रोडक्ट है इनका भी बहुत ज़्यादा यूज़ है। तो देखते हैं क्या क्या बाई प्रोडक्ट फिश को से प्राप्त होता है और इनका क्या यूज है।
About one third of world catch of fish is not used for direct human consumption but for the production of fishes by product. देखिए जो फिश का लगभग वन थर्ड पार्ट है, थर्टी थ्री परसेंट पार्ट है, जिसका फिश का प्रोडक्शन का थर्टी थ्री परसेंट पार्ट फिश को खाने के लिए नहीं पकड़ा जाता है, बल्कि उनका बाय प्रोडक्ट प्राप्त करने के लिए होता है, क्योंकि इनके बाय प्रोडक्ट से बहुत सारे सामान बनते हैं, आगे आपको बताएंगे। तो fishes, fishery by product are product that are not regarded as ordinary saleable product, fillets, rawed, eviscerated or beheaded fish ना। उसके बाद क्या है, but which can be recycled after treatment. इन, इनके पार्ट को जो डिहेडेड पार्ट होता है, इनका जो फिलेट वगैरह होता है, उसका रिसाइकिल किया जाता है। Fish by product have often been regarded as fish offal और waste, but this is not how it should be. Fish by product लोग वेस्ट समझते हैं, लेकिन ये वेस्ट नहीं होता है। The term by product indicate something that can be utilized. By product का मतलब है कुछ ऐसा प्रोडक्ट जिसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं। Today the most common understanding of by product is all raw material edible and inedible left during the production of main product. When producing fishes fillets, fill, cut, backbone, head, liver, जो इनका बाई प्रोडक्ट होता है फिश का, लीवर, बैकबोन, हेड, गट्स, ये सब बाई प्रोडक्ट हैं ना। और उनमें जो उनका आंत वगैरह होता है वो सब इनके बाई प्रोडक्ट हैं, ठीक है। जब फिश को कट किया जाता है, जैसे फिश को कट किया गया तो उसके बाई प्रोडक्ट क्या है, उसका बैकबोन हो गया, हेड हो गया, लीवर, गोनाड, गट वगैरह, ये सब उसके बाई प्रोडक्ट हैं। अब इस बाई प्रोडक्ट से क्या क्या होता है, बनता, बनता है फिश मील। तो फिश के बाई प्रोडक्ट जो निकलता है, हेड उसका जो निकलता है, उसका इंटेस्टाइन, गोनाड, लीवर वगैरह, उससे क्या बनता है, फिश मील। अगला क्या है फिश बाई प्रोडक्ट में, फिश है silage, fish oil, fish glue, fish protein ना, fish protein hydrolysate, F P H बोला जाता है इसको। फिश इंसुलिन, फिश से इंसुलिन जो निकलता है। पर्ल इरेंस, और क्या है अगला, इसिंग ग्लास, क्या है इसिंग ग्लास, ये इंपॉर्टेंट है isinglass. Fish skin leather, crustacean waste और फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। तो फिश के इतने सारे बाय प्रोडक्ट हैं, fish meal, fish silage, fish oil, fish glue, fish protein hydrolysate, fish insulin, pearl essence, isinglass, fish skin leather, crustacean waste और फार्मास्यूटिकल बाय प्रोडक्ट। तो ये सारे हो गए फिश के बाय प्रोडक्ट।
अब इस बाई प्रोडक्ट का यूटिलाइजेशन कैसे होगा, यूज क्या है इस बाई प्रोडक्ट का। Fishery by product as human food, देखिए इसका बाई प्रोडक्ट ह्यूमन फूड के लिए यूज होता है। Fishery by product as animal feed, animal animal के चारे के रूप में, इंडस्ट्रियल यूज के लिए, और इसका बाई प्रोडक्ट का इंडस्ट्रियल यूज है। Fertiliser from sea food by product, जो सी फूड के बाई प्रोडक्ट हैं उसका फर्टिलाइजर बनता है, खेत वगैरह में छिड़का जाता है ना। बायोकेमिकल एंड फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट, इनसे बायोकेमिकल और फार्मास्यूटिकल दवा वगैरह भी बनती हैं। तो ये हो गया फिश के बाई प्रोडक्ट। तो आप लोगों ने आशा करते हैं अच्छे से समझ लिया है, इसको अच्छे से तैयार कर लीजिए, बस एग्जाम टाइम में आपको रिवाइज करना है। और हाँ, जो बच्चे नए ज्वाइन हो रहे हैं उनको पता होगा आपके चैनल पे प्लेलिस्ट बन चुका है, आप जाइए स्टार्टिंग से वीडियो अपना फिनिश करिए, ठीक है। ओके बच्चा, थैंक यू सो मच बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, आपका शायद टॉपिक है पोल्ट्री। अगर आपके टॉपिक में पोल्ट्री है तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पोल्ट्री को पढ़ेंगे। ओके बच्चा, आप लोग अपना रिवीजन का कार्य करते रहिए। Okay, thank you so much.